Good morning. तो आज का हमारा टॉपिक है Structure of Dicotyledon. हमने लास्ट सेशन में पढ़ा था सीड के बारे में। तो सीड के अंदर हमने पार्ट्स देखा था, तो सीड कैसे कैसे डेवलप करता है, सब चीज़ें। अब हम पढ़ेंगे उसका डाइकॉट और मोनोकॉट का स्ट्रक्चर। तो पहले हम देखेंगे डाइकॉट का स्ट्रक्चर एंड then देखेंगे मोनोकॉट का स्ट्रक्चर। तो Structure of Dicotyledon, ठीक है, structure, structure of dicotyledon, okay. इसमें एग्जांपल हम रखेंगे पी का या ग्राम का, ठीक है, ग्राम। ग्राम में हम देखेंगे कि डाइकॉट के स्ट्रक्चर है जो एनसीईआरटी बुक में दिया हुआ है। सबसे पहले हम बात करेंगे कितने लेयर होते हैं, क्या-क्या पार्ट्स होता है, इस पर हमें देखेंगे। तो हम बात करेंगे <clears throat> outer integument की, यानी टेस्टा की बात करेंगे। What is testa? हम टेगमन की बात करेंगे, टेगमन, ओके। माइक्रोपाइल की बात करेंगे, what is micropyle, और कैलाजल की बात करेंगे, और रैफे क्या होता है, रैफे के बारे में बात करेंगे। सिक्स, हिलम क्या होता है, what is hilum, and funicle, funicle के हम बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो ये वो जो सीड डेवलप होते हैं पोस्ट फर्टिलाइजेशन के बाद, इनमें से बहुत सारे ये बनते हैं, जो ये रैफे क्या होते हैं, हिलम क्या होते हैं, फ्यूनिकल क्या होते हैं, कॉटिलिडॉन क्या होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं कॉटिलिडॉन, एट नंबर कॉटिलिडॉन क्या होते हैं, नाइन रेडिकल क्या होता है, what is radicle, ten what is plumule क्या होता है, प्लूम्यूल, ठीक है, अलेवन एम्ब्रियो क्या होते हैं, ये सब सीड के स्ट्रक्चर के पार्ट है। एम्ब्रियो क्या होता है, एम्ब्रियो एक्सिस क्या होते हैं, हम इन सब के बारे में एक एक करके पढ़ेंगे। लेकिन हम पहले इसको डायग्राम देखेंगे, डायग्राम को समझेंगे, उसके बाद इनके बारे में डिस्क्रिप्शंस करेंगे। तो हम डायग्राम में देखेंगे कहाँ कहाँ ये प्रेजेंट होते हैं, माइक्रोपाइल से लेकर के ये सब चीज़ें, ओके। इलेवन नंबर के बाद ट्वेल्व नंबर भी हम देखेंगे। तो सीड कोट क्या होता है, सीड कोट भी हम समझेंगे कि what is seed coat. Thirteen number hypocotyl क्या होता है, what is hypocotyl, what is epicotyl, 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 epicotyl क्या होता है। तो ये सारे स्ट्रक्चर्स को देखने के लिए हम एक डायग्राम समझेंगे। डायग्राम में देखेंगे कि ये आप पहले समझें, ये ओवरी है, ये स्टिग्मा है, ये स्टाइल है और ये ओवरी है।
अब यहाँ पे इस तरह का एक प्लेसेंटा स्ट्रक्चर है, यहाँ पे देखो आप, यह ये वाला प्लेसेंटा है, ये ओवरी का वॉल है, ये प्लासेंटा है। अब प्लासेंटा से एराइज हुआ है स्ट्रक्चर, ठीक है, ये स्ट्रक्चर, इसको हम बाहर निकाल कर देखते हैं है क्या। एक्चुअली ये ओव्यूल है, कौन है? ओव्यूल। और ओव्यूल ही डेवलप होकर के क्या बनाए, बनेगा, तो हम पहले देखेंगे। ये वाला रीजन हो गया आपका प्लासेंटा का, और ये वाला रीजन कौन है? प्लासेंटा के अलावा जो साइड में है ये ओवरी वॉल है, क्या है? ओवरी वॉल। और इस प्लासेंटा से, ये प्लासेंटा से निकला हुआ है इस तरह का स्ट्रक्चर, ठीक है, इस तरह का स्ट्रक्चर निकला हुआ है। तो आपको समझना है ये है क्या, तो इसको डायग्राम में बुक में कुछ इस तरह से भी बनाया रहता है, तो आप इसको भी देख सकते हो आप, कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर भी होता है। तो ये ओव्यूल का स्ट्रक्चर है एक्चुअली बेसिकली, ठीक है, ओव्यूल का स्ट्रक्चर है। अब ओव्यूल में ये वाला रीजन क्या है, ये वाला फ्यूनिकल, ये हिलम है, इसे कहते हैं फ्यूनिकल। अब हम बात करेंगे फ्यूनिकल ये पोस्ट फर्टिलाइजेशन के बाद किस में कन्वर्ट होता है, क्या कन्वर्ट होता है कि नहीं होता, या सेम रह जाता है, और ये टू एन होता है कि एन होता है, तो ये टू एन होता है। ओके, हिलम, हम बात करेंगे हिलम की, क्या ये एन होता है कि टू एन होता है? ये भी टू एन होते हैं। ये आउटर इंटेगुमेंट है, आउटर इंटेगुमेंट आप लिख सकते हो यहाँ से, ये आउटर इंटेगुमेंट है, ये इनर इंटेगुमेंट है, आउटर इंटेगुमेंट, ओके, इंटेगुमेंट, और ये आउटर इंटेगुमेंट जो होते हैं ये क्या फॉर्म करते हैं? टेस्टा बनाते हैं। ये क्योंकि ये जो ओव्यूल है, ये जो ओव्यूल का स्ट्रक्चर है, ये सीड में कन्वर्ट होने वाला है। किसमें? सीड में कन्वर्ट होने वाला आफ्टर पोस्ट फर्टिलाइजेशन। तो सो हम ये देखेंगे कि इनमें से कौन सा पार्ट क्या बनाता है। तो जो आउटर इंटेगुमेंट है वो क्या बनाता है? टेस्टा बना लेता है। और जो इनर इंटेगुमेंट है, इनर इंटेगुमेंट, इंटेगुमेंट वो क्या बनाता है? टेगमन बनाता है, टेगमन, ठीक है। और कभी-कभी आपने सुना होगा सीड कोट क्या होता है, जैसे मैंने बताया टेस्टा हो गया क्लियर, आउटर इंटेगुमेंट से बनता है, ये इनर इंटेगुमेंट से बनता है। What is seed coat? जब ये टेस्टा और टेगमन फ्यूज टुगेदर, ये दोनों आपस में फ्यूज्ड होते हैं, fuse together, together to form, fuse together to form, आप ऐसे लिख सकते हो, fused together to form क्या बनाते हैं बेटा? सीड कोट बनाते हैं, सीड कोट बनाते हैं। तो आपको ये बात पता होनी चाहिए क्लियरली कि ये सीड कोट क्या होता है, व्हाट इज सीड कोट। तो सीड कोट क्या होता है कि आउटर इंटीग्यूमेंट इनर इंटीग्यूमेंट दोनों फ्यूज हो गए, क्या बन गया? सीड कोट बन गया। तो सीड कोट दो लेयर के फ्यूजन से बनता है, दो लेयर फ्यूज हो गए हैं। ओके, अब हम बात करेंगे ये क्या चीज़ है। आपको दिखा जाए यहाँ पे कुछ सेल्स होते हैं कुछ खास तरह के, ठीक है, इस तरह के सेल्स होते हैं, इन्हें कहते हैं न्यूसेलस सेल्स। क्या बोलते हैं? न्यूसेलस। ये पूरा रीजन में न्यूसेलस होते हैं, न्यूसेलस, न्यूसेलस। ये भी टू एन होता है, और पता है ये भी टू एन होते हैं, आउटर इंटीग्यूमेंट इनर इंटीग्यूमेंट ये भी टू एन ही होते हैं, ठीक, ये भी टू एन सेल्स होते हैं, टू एन। लेकिन ये जो दिख रहा है आपको एन होता है, इसका नाम क्या है? इसका नाम है एम्ब्रियो सैक होता है। ये, ये वाला रीजन, जो ये वाला रीजन है पूरा यहां से यहां तक, ये वाला यहां से लेकर के यहां तक के रीजन्स को क्या कहते हैं? पूरा ये वाला, इसको कहते हैं चलाजल या कैलाजल, ठीक है, कैलाजल, कैलाजल एंड बोलते हैं इसको। और ये वाला पूरा रीजन इसको कहते हैं माइक्रोपाइल। क्या बोलते हैं? माइक्रोपाइल। तो आपका ये माइक्रोपाइल रीजन क्या होता है, कैलाजल क्या होता है, क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब हम कुछ देखेंगे ये फ्यूनिकल क्या होता है, हिलम क्या होता है, न्यूसेलस सेल्स क्या होते हैं। यहाँ पे हम 14 में 15 में कर देंगे कि न्यूसेलस क्या होते हैं, न्यूसेलस। अब हम देखेंगे प्लेसेंटा का भी डिस्क्रिप्शन हो गया। ये वाला रीजन जो फ्यूनिकल है, ये रैफे यहाँ पे होता है, रैफे यहाँ पे रैफे होता है, ठीक है, ये हिलम होता है रीजन यहाँ पे। तो इस तरह से स्ट्रक्चर आपको देखने को मिला कि न्यूसेलस टू एन होता है कि एन होता है, चलाजल एंड एन होता है कि टू एन होता है, सब ये क्या होते हैं, टू एन होते हैं, ये सब टू एन होते हैं, ये एन होता है, ये माइक्रोपाइल, ये जो दिख रहा है आपको ना, ये एन होता है। तो इसे एम्ब्रियो सैक कहते हैं। क्या कहते हैं? Embryo sac. अब इस एम्ब्रियो सैक के अंदर एक एग सेल होता है, एग सेल कितने, एक, दो इसमें सिनर्जिड होते हैं। क्या होते हैं? सिनर्जिड। और टू पोलर न्यूक्लियाई होते हैं, या सेंट्रल सेल कह सकते हैं इसको, ठीक है। ये पूरा का पूरा काफी बड़ा इसमें एक सेल होता है जिसको सेंट्रल सेल, और तीन एंटीपोडल सेल्स होते हैं। क्या होते हैं? थ्री एंटीपोडल सेल्स होते हैं। ओके, क्लियर, थ्री एंटीपोडल सेल्स होते हैं।
तो ये जो सेंट्रल सेल है उसके पास टू पोलर न्यूक्लियाई है, टू पोलर न्यूक्लियाई, ये थ्री एंटीपोडल सेल्स हैं। तो हमको इसको अलग से बना के दें, लेकिन ये सब एन है, ये भी एन होता है, ये भी एन होता है, ये भी एन, ये भी एन, ये भी एन, ये एन। तो ये पूरा एम्ब्रियो सैक जो है, हम बस इसको लिखेंगे एम्ब्रियो सैक, लेकिन डिस्क्रिप्शन अलग से देंगे एम्ब्रियो सैक। तो हम अभी स्ट्रक्चर ऑफ, अ, डाइकोटिलेडन कर रहे थे, तो इसलिए इसको इंटरनल स्ट्रक्चर पढ़ा हमने। अभी प्री फर्टिलाइजेशन पढ़ा, जब भी फर्टिलाइजेशन के बाद अभी स्ट्रक्चर अभी फर्टिलाइज हुआ नहीं है, अब फर्टिलाइज होकर के बनेगा। ये इसलिए पढ़ा क्योंकि जब हम डाइकॉट का स्ट्रक्चर देखेंगे तो उसमें रैफे का नाम आएगा, हिलम का नाम आएगा, डाइकोटिलिडॉन का नाम आएगा, सीड कोट का नाम आएगा। वो कहाँ से आते हैं? वो यहीं से आते हैं, इसीलिए हमने उसको ओरिजिन पे ये बताया। तो आपको देखना होगा नेक्स्ट पॉइंट में structure of dicotyledon seed, seed का स्ट्रक्चर देखेंगे। अभी ये जो सीड के अंदर ये यही ओव्यूल डेवलप होकर के डाइकॉट सीड बनते हैं, इसी ओव्यूल को डेवलप करके क्या बनते हैं, डाइकॉट सीड बनते हैं। ओके, तो हम जरा इसको देख लें एक बार एम्ब्रियो सैक को। तो ये एम्ब्रियो सैक है, एग, एग कितने हैं, ये एन है, ये क्या है, टू एन नहीं है, ये एन। इसके साथ सिनर्जिड कितने हैं, दो, इसमें दो सिनर्जिड हैं, ये भी क्या है, एन है, सिनर्जिड, सिनर्जिड, ये भी एन है। इसके बाद टू पोलर न्यूक्लियाई है, क्या है, टू पोलर न्यूक्लियाई और three antipodal cells, three antipodal, antipodal cells, three antipodal cells हैं। तो ये एम्ब्रियो सैक है, ये पूरा का पूरा क्या, क्या होता है, एन होता है, पूरा कंप्लीट एन होता है, सब में एन है। ये भी इसकी भी, ये एन, एन, एन और एन, ये टू एन है, ये एन और एन, ये भी है, ये भी एन है, ये भी एन, ये भी है। नंबर ऑफ जो यहाँ पे सेट है ये एन की वैल्यू रखते हैं, कोई भी टू एन नहीं होता इसमें। तो आप इसके बाद हम ग्राम का स्ट्रक्चर देखते हैं पोस्ट फर्टिलाइजेशन के जस्ट बाद। स्ट्रक्चर ऑफ डाइकॉट सीड देखेंगे, डाइकोटिलेडन सीड का कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर होगा। ये, ये पी है ग्राम है, ठीक है, ग्राम में कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। और यहाँ पे एकदम एंड पॉइंट पे, एंड पॉइंट पे क्या होता है, ऐसे स्ट्रक्चर होता है, इसे क्या कहते हैं, माइक्रो पाइल कहते हैं। क्या कहते हैं हम, माइक्रो पाइल। ओके, इसके ऊपर स्ट्रक्चर होगा, तो ये क्या कहलाएगा, इसे हम कहेंगे हिलम। क्या बोलेंगे, हिलम। उसके ऊपर क्या होगा यहाँ पे, ठीक है, ये वाला जो लेयर होगा यहाँ से पूरा को, ये रैफे है, क्या रैफे, रैफे।
ओके, यहाँ इस तरह का स्ट्रक्चर दिखेगा, वो रैफे होगा। रैफे के अलावा हम बात करें चैलाजल, चलाजल क्या होगा? अगर ये माइक्रोपाइल है तो ये चलाजल होगा, ठीक है, कैलाजल होगा, कैलाजल। ये क्या है? सीड कोट है, सीड, सीड कोट। इसका मतलब आपको समझ में आ गया होगा, इसमें दोनों ही मर्ज हैं, ठीक। तो आपको स्ट्रक्चर दिखने में ऊपर से क्या दिख रहा है? सीड कोट दिख रहा है, रैफे दिख रहा है, कैलाजल दिख रहा है, हिलम दिख रहा है, माइक्रोपाइल दिख रहा है, और ये वाला और ये वाला कॉटिलन। लेकिन जब इसको ओपन करके देखें हम, जब इसको हम ओपन करके देखते हैं तो कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर दिखेगा इसमें, देखना आप, इंपॉर्टेंट है। ये क्या है? इसका एक्सिस है, पूरा का पूरा ये वाला जो यहां से यहां तक जो है ये एक्सिस है, इसको हम बाहर से निकाल के बना लेंगे। और ये कॉटिलिडॉन है, ये इसका कॉटिलिडॉन स्ट्रक्चर है। ये भी कॉटिलिडॉन है, फ्लैशी होता है, ये भी कॉटिलिडॉन है, फ्लैशी होता है, ठीक। तो ये वाला कॉटिलिडॉन है, कॉटिलिडॉन, ये भी क्या है? कॉटिलिडॉन है। ये वाला ऊपर का स्ट्रक्चर टिप का, ये वाला टिप का, ठीक है, ये ब्लैक से कर देते हैं। नीचे वाला जो टिप है, जो नीचे वाला टिप है, इसे क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं प्लीम्यूल या रेडिकल बोलते हैं। नीचे वाला क्या कहते हैं? रेडिकल, रेडिकल। और ये वाला क्या है? प्लीम्यूल, जो ऊपर की तरफ जाता है। प्लीम्यूल का फंक्शन क्या होता है? अराइजेज सूट, सूट निकलता है यहां से। और रेडिकल से क्या निकलता है? रूट, रेडिकल से रूट फॉर्म होता है। लेकिन मैंने कहा, बताया था लास्ट टाइम भी एक डायग्राम बनाया था इसी तरह से, इसका ये हम ओपन करके स्ट्रक्चर बना रहे हैं, ठीक है। ये वाला रीजन क्या कहलाएगा? पूरा का पूरा ये वाला रीजन हाइपोकोटाइल, हाइपोकोटाइल। और ये वाला रीजन क्या कहलाएगा? एपिकोटाइल, एपिकोटाइल। और ये embryonal axis, embryonal axis. Clear? तो रेडिकल रूट फॉर्म करता है, प्लूम्यूल शूट फॉर्म करता है, डाइकॉट स्ट्रक्चर है आपका, ये पूरा का पूरा डाइकॉट है। इसमें कितने कॉटिलिडॉन है? टू। कितने कॉटिलिडॉन है? एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, कितने हैं? टू डाइकोटिलिडॉन है। हाइपोकोटाइल का स्ट्रक्चर आपको बात समझ में आ गई होगी। अब हम देखेंगे कि ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर ऑफ डाइकोटिलिडॉन है। इसमें दो कॉटिलिडॉन होते हैं, एक हाइपोकोटाइल है, एक एपिकोटाइल है, एक रेडिकल है, एक प्लूम्यूल है, एक एम्ब्रियोनल एक्सिस है, और root arise, root arises from radicle. कहाँ से निकलता है रूट? रेडिकल से। शूट अराइजेस फ्रॉम प्लूम्यूल, तो ये दोनों जगह से निकलते हैं। अब हम एक एक करके इनके डिटेल में करते हैं कि डेफिनेशन देखते हैं। तो जैसा कि हम देख रहे थे, एक एक करके हम उसका डिटेल करते हैं कि, uh, what is outer most covering, what is seed coat. सबसे पहले हम कहेंगे सीड कोट क्या है। जैसे हमने वहां पे डायग्राम में मेंशन किया था कि सीड कोट है, तो ये सबसे आउटर मोस्ट, सीड का सबसे आउटर मोस्ट लेयर होता है। अगर दो लेयर अगर मर्ज हुए हैं तभी सीड कोट कहेंगे, अगर सिंगल होगा ना तो उसको सिर्फ टेस्टा कहेंगे, और अंदर वाला सिर्फ होगा तो सिर्फ टेगमन कहेंगे, और सिर्फ बाहर वाला होगा तो टेस्टा बोलेंगे। लेकिन दोनों एक साथ होंगे, मर्ज होंगे तो ही हम सीड कोट कहते हैं, अदरवाइज नहीं कहते। तो जैसे पहला पॉइंट कंप्लीट, ये आउटर मोस्ट कवरिंग होती है। Seed coat has two layer, outer layer called testa और testa develop from outer integument. Outer layer को क्या कहते हैं? टेस्टा कहते हैं, और डेवलप फ्रॉम आउटर इंटीग्यूमेंट से डेवलप हुआ है। इनर लेयर, इनर लेयर को टेगमेन कहते हैं, क्या बोलते हैं? टेगमेन, और डेवलप फ्रॉम इनर इंटीग्यूमेंट, कहां से डेवलप हुआ? इनर इंटीग्यूमेंट से डेवलप हुआ है। व्हाट इज हिलम? हमने पढ़ा था हिलम क्या होता है। Hilum is a scar, scar on the seed coat through which developing seed, developing seed were attached to the fruit. यानी अगर फ्रूट है, फ्रूट और सीड जिस पार्ट से अटैच्ड होते हैं, फ्रूट यानी फ्रूट के अंदर सीड होता है और सीड और फ्रूट जिस जगह से अटैच होते हैं, स्कार से अटैच होते हैं, उसको हिलम कहते हैं। क्लियर? और माइक्रोपाइल क्या होता है? एबव द हिलम, हिलम के जो ऊपर, हिलम के जो ऊपर यानी ये सीड है तो यहाँ पे अगर हिलम है, ठीक है, या यहाँ पे हिलम है, यहाँ पे, तो यहाँ उसके ऊपर यानी इधर सीड उल्टा बना रहे हैं ना, सीड तो ऐसे बना सकते हैं, तो ये हिलम है, तो ये हो गया माइक्रोपाइल। तो व्हाट इज माइक्रोपाइल? हिलम के ऊपर, हिलम के, हिलम के ऊपर क्या है? माइक्रोपाइल है। तो आपको याद रखना, अब हमने डायग्राम ही ऐसे ही बनाया था, कुछ इस तरह का मैंने स्ट्रक्चर बनाया था, आपको इस तरह का बनाया था ना, तो ये हिलम है, ये माइक्रोपाइल है, तो इसके ऊपर ही तो है। ओके, तो above, above the hilum is a small pore called micropyle. Above the, above the hilum is a small pore like structure, that is the small pore. दिख रहा है वो स्मॉल पोर, ये small pore like structure, that is called Micropyle. What is embryo? Within the seed coat. Seed coat के अंदर कुछ भी हो, ये सीड कोट है ना हमारा, ये पूरा सीड कोट, ये सीड कोट है, इसके अंदर जो कुछ भी हो वो सब क्या होता है, एम्ब्रियो कहलाता है। Clear? Embryo has, embryo consisting of two dicotyledon, one embryonal axis. और एम्ब्रियोनल जो एक्सिस होता है, हमने पढ़ा था कि जो एम्ब्रियोनल एक्सिस है ये वाला, इसको ऐसे जुड़े होते हैं, ये एम्ब्रियोनल एक्सिस, तो दोनों एंड पे, एक एंड पे प्लूम्यूल होता है, एक एंड पे रेडिकल होता है, प्लूम्यूल एंड रेडिकल, ठीक है। एपिको, यहाँ पे एपिकोटाइल है और यहाँ पे हाइपोकोटाइल है। तो वही कह रहा है कि व्हाट इज, और इसके साथ कॉटिलिडॉन जुड़ा हुआ है, कॉटिलिडॉन, ठीक है, ये भी कॉटिलिडॉन, ये भी कॉटिलिडॉन। तो cotyledon fleshy structure, fleshy structure, cotyledon कैसा होता है, फ्लैशी स्ट्रक्चर होता है और स्टोर करता है रिजर्व फूड मटेरियल। कॉटिलिडॉन एक फ्लैशी स्ट्रक्चर होता है और वो अपने पास फूड मटेरियल को, रिजर्व फूड मटेरियल को स्टोर करता है, स्टार्च वगैरह, ठीक है। और रेडिकल क्या होता है, what is radicle? At the lower end, at the lower end of embryonal axis, embryonal axis का लोअर एंड पे प्रेजेंट होता है, उसे क्या कहते हैं, रेडिकल कहते हैं। और रेडिकल यानी root arises from the radicle. At, at the top of the embryonal axis, at the top of the embryonal axis present plumule and shoot coming from या shoot arising from the plumule. Clear? तो ये चीजें हमारा प्लूम्यूल रह गया, हाइपोकोटाइल और एपिकोटाइल रह गया। बात समझ में आ गई होगी आप लोग को। आगे देखते हैं। तो जैसा कि हम देख रहे थे कि व्हाट इज प्लूम्यूल, प्लूम्यूल क्या होता है, 8 number plumule, okay. At the lower end of, ये जैसे होता है तो ये एट द अपर एंड हो जाएगा, at the upper end of embryonal node या axis, embryonal axis, embryonal axis present plumule, plumule, plumule यानी इसका नेक्स्ट पॉइंट होगा shoot arises from plumule, shoot arises, जो शूट निकलते हैं ना, अराइजेस फ्रॉम कहां से निकलते हैं, प्लूम्यूल से निकलते हैं, plumule. Next 9 number, what is hypo epicotyl? Epicotyl क्या होता है और हाइपोकोटाइल क्या होते हैं? एपिकोटाइल और हाइपोकोटाइल, ठीक है। हमें पता है कि एपिकोटाइल और हाइपोकोटाइल, ये वाला जो था मैंने बताया था, ये वाला रीजन, ये वाला तो हो गया प्लूम्यूल, ये हो गया रेडिकल, ठीक है, ये एपिकोटाइल और ये वाला रीजन है हाइपोकोटाइल। तो आप ये कह सकते हो ये एम्ब्रियोनल नोड है, एम्ब्रियोनल नोड। तो आप डेफिनेशन बना सकते हो इसमें कि, अ, region of the region region of the plumule and plumule and between the embryonal node, region between the, आप ऐसा लिखते हो, region between the plumule and embryonal node, embryonal node is called epicotyl. जरूरत नहीं है, region between the plumule and embryonal node. 10 number, what is hypocotyl? Hypocotyl, hypocotyl क्या है? Region between the radicle and embryonal node, embryonal node, यानी इन दोनों के बीच, इसके और इसके बीच में हाइपोकोटाइल है, इसके और इसके बीच में एपिकोटाइल है। तो अभी हमने सारा कंप्लीट किया डाइकॉट स्ट्रक्चर्स। उसमें हम दो तरह के डाइकॉट स्ट्रक्चर होते हैं, एक होते हैं एंडोस्पर्मिक, एक होता है नॉन एंडोस्पर्मिक। हमने अभी जो देखा ये कौन से हैं? नॉन एंडोस्पर्मिक हैं, इसमें एंडोस्पर्म नहीं होते। अब हम देखेंगे कैस्टर का एग्जांपल जिसमें एंडोस्पर्म है। ओके, तो हमने देखा नॉन एंडोस्पर्मिक डाइकॉट का एक सीड, अब हम देखें एंडोस्पर्मिक डाइकॉट का seed. Endospermic, endospermic dicot seed, dicot, dicot seed, structure of endospermic dicot seed. Example में कैस्टर, कैस्टर। अब लेकिन एक चीज इसमें समझना होगा, इसका ओव्यूल का थोड़ा स्ट्रक्चर अलग होगा, थोड़ा सा डिफरेंस होगा उसमें इसमें। जरा आप देखो इसमें कितने आपको लेयर दिख रहे हैं, आपको कितने दिख रहे हैं इसमें इंटेगुमेंट्स। एक हो गया outer integument, outer integument, middle integument हो गया, और अब इनर इंटेगुमेंट हो गया, इनर इंटेगुमेंट। इसमें तीन इंटेगुमेंट हैं। अभी हमने जो इसमें पढ़ा उसमें दो ही इंटेगुमेंट थे, टेस्टा टेगमन। अब तीसरा वाला क्या बनाएगा? कैरनकल बनाएगा, ठीक है, कैरनकल बनाता है, यानी ये वाला तो टेस्टा बना रहा है, टेस्टा, ये वाला क्या बना रहा है? टेगमेन बना रहा है, टेगमेन, और ये तीसरा वाला बना रहा है, क्या बना रहा है? कैरनकल, कैरनकल, ओके, कैरनकल बनाता है। तो इसका स्ट्रक्चर थोड़ा अलग ही होगा। इसमें एंडोस्पर्म जो बनेंगे, जब डेवलपमेंट होता है, पोस्ट फर्टिलाइजेशन होता है, तो जो एंडोस्पर्म होते हैं वो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं एम्ब्रियो के डेवलपमेंट में। अगर एम्ब्रियो के डेवलपमेंट होते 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 सारा एंडोस्पर्म यूज हो जाते हैं, अब एक भी एंडोस्पर्म नहीं बचे, एंडोस्पर्म सारे के सारे सेल यूज हो गए उनको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते करते, तो इस तरह के सेल्स को हम कहते हैं नॉन, इस तरह के सीड को नॉन एंडोस्पर्मिक सीड। लेकिन अगर उसके बाद भी बच गए, एंडो डेवलप करने के बाद भी बच जाते हैं, उसे एंडोस्पर्मिक सीड कहते हैं। तो एंडोस्पर्मिक सीड में हम कैस्टर का एग्जाम्पल देखेंगे, कुछ इस तरह का एग्जाम्पल होता है, इसका डायग्राम होता है।
ठीक है, तो आप देखेंगे इसका एग्जाम्पल। तो यहाँ पे ये थर्ड, ये जो थर्ड इंटेगुमेंट है, ये थर्ड इंटेगुमेंट है, इंटेगुमेंट, ओके, थर्ड इंटेगुमेंट, इसको कहते हैं कैरनकल, कैरनकल, ओके, कैरनकल है। और ये सीड कोट है इसका, सीड कोट, सीड कोट, ठीक। तो अब इसमें यहाँ पे एम्ब्रियोनल एक्सेस है, एम्ब्रियोनल एक्सेस में आपको देखना होगा कि इसमें ये वाला जो टिप वाला पॉइंट है वो क्या है, प्लीम्यूल है या रेडिकल है, ये रेडिकल कहलाता है, ये हाइपोकोटाइल है, ओके। और ये वाला टिप पॉइंट है, ये क्या है, प्लीम्यूल है, प्लीम्यूल। और यहाँ पे ये वाला पॉइंट एपिकोटाइल है, एपिकोटाइल। लेकिन इसका जो कॉटिलिडॉन डाइकॉट तो होगा, लेकिन कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर होगा इसमें। लेकिन ये वाला एरिया क्या हो गया, ये सब के सब एंडोस्पर्म है। ये कॉटिलिडॉन है, कॉटिलिडॉन, ये टू कॉटिलिडॉन है, ये वाला, ये वाला मिला करके कॉटिलिडॉन। तो यहाँ पे कॉटिलिडॉन का स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, यहाँ पे प्लीम्यूल भी है, यहाँ पे रेडिकल है, यहाँ पे एपिकोटाइल है, हाइपोकोटाइल है, ये दो कॉटिलिडॉन स्ट्रक्चर है। बट ये क्या है, एंडोस्पर्म है। क्या है, एंडोस्पर्म, जिसमें स्टार्च स्टोर ऑयली होता है, अगर कैस्टर है तो ऑयल है, फैटी एसिड होता है इसमें स्टोर। एंडोस्पर्म है, इसमें ऑयल होते हैं, फैटी एसिड, फैटी एसिड इसमें स्टोर होते हैं काफी सारा। तो ये एंडोस्पर्मिक सीड है। एंडोस्पर्मिक सीड वो सीड होते हैं जिनमें एंडोस्पर्म प्रेजेंट होते हैं। ये एंडोस्पर्म है चारों तरफ, ओके, ये सीड कोट है और बाकी सारा सेम स्ट्रक्चर है। इसमें एक यूनिक ये है कि ये एंडोस्पर्म है और ये थर्ड इंटीग्यूमेंट प्रेजेंट होता है, ओके। तो आपका हो गया सेकेंड, अ, डाइकॉट स्ट्रक्चर हो गया दोनों, एक इस एंडोस्पर्मिक का एग्जाम्पल, एक नॉन एंडोस्पर्मिक का एग्जाम्पल। ये एंडोस्पर्मिक है, एक नॉन एंडोस्पर्मिक मैंने आपको पहले ही डायग्राम बना दिया। नेक्स्ट सेशन में कवर करेंगे monocot structure, structure of monocotyledons.